हमारे साथ मंचपर आपके सबसे प्रियनेता और यहां के मुख्यमंत्री आदेने केच चंशेकर राओ जी मंचपर उपसेद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजिवाल जी पंजाब के मुख्यमंत्री श्री भगवत मान जी सीपियाई के जनल सेकेटरी आदेने डी राजा जी और मंचपर उपसेद सभी वी आरेस पार्टी के सभी वरिष नेता यहां पर इस सभा में उपसेद वी आरेस पार्टी के संगठन के सभी पदादिकारी, मिनिस्टर्स, सांसर, विधायक, सभी नेता और बड़ी संख्या में जहां तक मैं देख सकता हूँ मुझे लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं, सरी सर दिखाई दे रहे हैं मैं अगर बाई तरफ देखता हूँ मुझे लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं, सरी सर दिख रहे हैं दाई तरफ देखता हूँ तो सरी सर दिखाई दे रहे हैं और मैं जब सामने देखता हूँ, जहां तक देख सकता हूँ वहां तक मुझे लोग दिखाई दे रहे हैं मैं इस एतिहासिक धर्टी पर खंबम की इतिहासिक धर्टी पर मैं आदिने के सियार साब का बहुत बहुत धनिवाद और आभार पिकड़ करता हूं का यहां पर इतनी बड़ी संख्या में आपने बुला करके मैं पूरे देश को एक संदेज देने का काम किया है आज सुबह से लगातार हम लोग काम देख रहे हैं मैं सामने जहां पर बिल्डिंग में हम लोग बैठे थे यह इंटिगेटर जो आफिस बनी हैं कॉम्पलेक्स बना है एक यह उधारण है सरकारों के लिए कि एक जगे कैसे अधिकारी बैठ सकते हैं और जनता को तकलीव और परेशानी नहीं होगी एक ही जगे पर समस्य का समादान हो जाएगा यह खमम वो धरती है जिसने हमेशा इतिहास बनाने का काम किया है यहां के लोगों ने बड़ी से बड़ी हुकूमत रही होगी ताकते रही होगी उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है यहां के किसान यहां के नौजवान अगर किसान कभी इखटे हुए हैं और अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ा होगा तो यहां के किसान इखटे हो करके अपनी आवाज बुलंद करकरके उस समय की हुकूमत को हिला के रख दिया मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में जो हालात हैं देश के जिन पस्षितियों से हम लोग गुजर रहे हैं जहां भारत सरकार और खाज कर भारती जनता पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है एक-एक सरकारें जो चुनी ही उनको परिशान कर रही है चाहे वो आपकी सरकार हो और चाहे आपके बियरेस की पार्टी की सरकार हो जो सहोग और जो मदद और जो लोकतंत में सम्मान मिलना चाहिए वो सरकार सम्मान नहीं दे पा रही है समय समय पर रुकाबट कैसे पैता हो नेताओं को कैसे परिशान किया जाए उनके खिलाफ क्या साज़िश की जाए उनके विपश्च के लोग जो उनके सामने खड़े हो करके सवाल पूस्ते हैं, उनको किस सड़यन से उनको दबाया जाए, उनकी छवी कैसे खराब की जाए, ये भारती जनता पार्टी की सोची समझी सी रणनीत के तहद काम कर रहे हैं, जो संसाएं हमें न्याय देना चाहती हैं, जहां से हम न्याय के लिए पुकार सकत हैं, उन संसाओं को भी दबाब बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जनता पार्टी कर रही है, अभी कली भारती जनता पार्टी की मीटिंग खतम हुई है, और उन्होंने का कि चार सो दिन बाकी हैं, हमें तो लगता था कि ये सरकार तो वो है जो दावा करती थी कि अब तो वो स्विकार कर रही है कि अब 400 दिन हैं जो सरकार अपने दिन गिनने लगे जो सरकार अपने दिन बताने लगे समझ लो यह 400 दिन बाद सरकार रुखने वाली नहीं है अब तो 399 दिन बचे हैं और जैसा कि भारती जनता पार्टी का समय समय पर जो बुनियादी मुत्ते हैं कि महंगाई कैसे कम हो गुरोजगारी कैसे कम हो हमारे लोग जो भारत शोड़ करके चले जा रहे हैं कुछ लोग तो अपनी खुशाली के लेग जा रहे हैं लेकिन बड़ी संक्या में लाखो लोग ऐसे हैं जो धन दौलत उनके पास है वो इस देश में रहना नहीं चाते क्योंकि ये सरकार उनको रहना नहीं देना चाती इनके पास बुन्यादी ठोस मुद्धे जो किसान की जरुवत के वो नहीं पूरे कर रहे हैं आपको सब को याद होगा यही बीजे पी के लोगों ने कहा कि हम किसानों की आए 2022 तक दोगनी कर देंगे किसान की आमदनी दुगनी हो जाएगी हालां कि 2023 शुरू हो गया है लेकिन मुझे तो यह लगता है किसान की तकलीफ और परिशानी को देख करके इन भारती जनता पार्टी के लोगों का 2022 सभी खतम नहीं होगा इनका 2022 खतम नहीं होगा पार्टी ने जो वादा किया था कि 22 तक हम किसानों की आए दोगनी कर देंगे वो अभी दोगनी नहीं हुई है हमारा किसान तकलीफ और परिशानी में है उसको वादा तो कर रहे हैं लेकिन जो बुनियादी उसे मदद मिलनी चीए वो मदद नहीं मिल पारी है यह हमारा जो नौजवान देहाई दे रहा है यह नौकरी और रोजगार की तलाश में अपना भविस चौपट कर रहा है यह सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही आपका प्रदेश में तो सरकार है जहां मुख्यमंत्री काम कर रहे है लेकिन हम तो अपने प्रदेश में देखते हैं जहां पर बड़े प्यमाने पर बिरुजगारी है जैसे ही चुनाव आगया है इन्होंने इतने कर लिया है कि जगे जगे इंवेस्टमेंट मीट करेंगे और इंवेस्टमेंट मीट के बहाने लोगों को धोका देंगे ये प्रचार के माद्यम से धोका देना चाहते हैं वैसे तो समय समय पर देश के लोग और देश के जो नेता होते हैं वो जी टॉंटी के अद्धेश्ता कर रहे हैं लेकिन इस बार इन्हें मौका मिलाया देश्टा करने का मुझे लगता है कि केबल चुनाव के लिए इपरचार करेंगे उसमें कोई ठोस कादम नी उठाएंगे इसलिए आज जब हम इतनी बड़ी संख्या में लोगां के सामने खटे हुए हैं जहां मुझे लोगी लोग दिखाई दे रहें उनके सामने मैं कह सकता हूँ कि अगर तिलंगाना में सफाया हो रहा है बीजेबी का तो उत्त प्रदेश भी पीशे नहीं रहेगा आप अपने प्रदेश से हटाईए यूपी से हम लोग मिल करके उनको हटाने का काम करेंगे हम यूपी वाले यही जानते हैं कि जिने प्रदान मंत्री बनना है वो उत्त प्रदेश जरूर आते हैं इसलिए आपने देखा होगा गुजराश से उत्त प्रदेश आए अगर गुजरात से प्रधानमंद्री बन सकते होते तो शायद गुजरात वो नहीं छोड़ते लेकिन उत्तव प्देश के साथ जो धोका हुआ है उसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मा गंगा हमारी पूजा का हमारी आस्ता का हमारी संस्किती की अस्थान है एक पानी का जहाद चला करके विलास्ता का जहाद चला करके नजाने क्या सपने दिखा रही है सरकार और जिस मा गंगा को साफ हो जाना चाहिए था मा गंगा वैसी की वैसी है नदी साफ नहीं है नदी को साफ नहीं कर पाए मुझे खुशी है इस बात की कि जब मैं मुख्यमंत्री था उस समय आपके मुख्यमंत्री जी ने एक फैसा लिया था कि यहां पर किसानों के खेट तक और घरों में पानी पीने का कैसे इंतजाम किया जाए वो जो इंटिकेरिडर इरिगेशन सिस्टम का आपने शुरुआत की मैं आपको बढ़ाई देता हूँ और जन्ता को भी बढ़ाई देता हूँ उनका धन्यवाद देता हूँ कि आपके प्रदेश से शुरुई योजिना जहां पर खेट को पानी घर में पानी का इंतजाम किया वही तो भारत सरकार नकल कर रही है जो आज भारत सरकार नकल कर रही है वो कहीं न कहीं आपकी देन है जिस सरकार ने एक उधारण पेश किया हो और नकेबर इरिगेशन में और भी छेत्रों में मैं ऐसे सरकार के लोगं को बढ़ाई देता हूँ आज खासकर मुख्यवन्तिजी को बढ़ाई देता हूँ जहां इतना विकास हो रहा हो वही भारती जन्ता पार्टी के लोग देश को पीशे ले जाना चाहते है उनके मुद्दे उनके फैसले हम हैं और आपको पीशे ले जा रहे हैं इसलिए आज जरूरत है प्रोग्रेसिव नेताओं की प्रोग्रेसिव सरकारों की और मुझे उमीद है कि जिस तरीके से भारती जन्ता पार्टी ने देश को पीशे कर दिया है हर चीज़ में हम सम मिल करके जो मंच्वेर बैठे हैं और प्रदेसों में भी हैं जो साथ मिल करके काम करेंगे तो देश को एक नई सरकार भी और नए तरह का एक प्रोग्रेसिव अजन्डा दे करके देश को आगे लिजाने का काम करेंगे मैं एक बार फिर बढ़ाई देता हूँ कि आपने जितना प्रचार करना चीए था आपने भगवान विश्णू उनके अवतार भगवान नर्सिमा जी का जो मंदिर का निर्मार कराया मैं आपको बढ़ाई देता हूँ आपने काम ज़्यादा किया प्रचार कम किया लेकिन कुछ लोग तो ऐसे हैं जो काम कम प्रचार ज़्यादा करते हैं इसलिए जबी अभी हम लोगों ने तिवहार भी मनाया है हमारे हाँ मकश संक्रान्ती का तिवहार तब मनाया जाता है जब सूर्य उत्राइंड हो जाता है अगर हम मकश संक्रान्ती मनाते हैं तो देश में अलग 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 तिवहार मनाते हैं अगर सूर उत्राइंड हुआ है ये समय समय पर भ्रम फेलाते हैं समय समय पर जाल फेकते हैं ये भारती जन्ता पार्टी भ्रम जाल पार्टी है इससे साथधान रेना हम लोग तो साथधान करी रहे हैं लेकिन आप लोग भी साथधान करना जिससे देश में एक नया परिवर्टन आए मैंनी शब्दों के साथ आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ बढ़ाई देता हूँ इस एतिहासिक धर्दी पर जो एतिहासिक जनसवा हुई है उसके लिए बहुत-बहुत-बढ़ाई और यहां पर जितने भी दूसरे दलों के नेता हैं मैं उन सम्व का स्वागत करता हूँ और एक बार फिर आपके मुख्यमंत्री केसिया राओस आपका बहुत-बहुत स्वागत और बहुत-बहुत-धनिवाद और बहुत-बहुत-बढ़ाई हम सब को यहां पर एकटा करने के लिए और लाने के लिए बहुत-बहुत-धनिवाद आपका